भारतीय वायुसेना से एक बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है जो चीन से जुड़ी हुई है। चीन के साथ सीमा विवाद के बीच भारतीय वायुसेना ने हाल ही में पूर्वी मोर्चे पर पचपन हजार से अधिक फीट की ऊंचाई पर चीनी जासूसी गुब्बारे जैसे लक्ष्यों को मार गिराने की अपनी क्षमता साबित की है। दो हज़ार तेईस की शुरुआत में अमेरिकी सरकार ने समुद्र के ऊपर एक चीनी जासूसी गुब्बारे को मार गिराने के लिए पांचवीं पीढ़ी के एफ बाईस रैप्टर लड़ाकू जेट का इस्तेमाल किया था। भारतीय वायुसेना ऐसे गुब्बारों से उत्पन्न चुनौती से निपटने के मुद्दे पर चर्चा कर रही थी जो बहुत ऊंचाई पर उड़ते हैं। भारत ने इस संबंध में पिछले साल अमेरिकी वायुसेना के साथ भी चर्चा की थी। चीन जासूसी करने के लिए गुब्बारे छोड़ता है, लेकिन भारतीय वायुसेना ने उसके गुब्बारे को नष्ट कर दिया है। इस राफेल फाइटर जेट से गिराया गया है। ये हमारी वायुसेना के लिए बहुत बड़ी कामयाबी है। दुश्मन देश के इरादों को पूरी तरह से नष्ट कर दिया है। चीन द्वारा छोटे जासूस से गुब्बारे का प्रयोग किया जाता है। कुछ समय पहले अमेरिका ने भी चीनी गुब्बारे को मार गिराया था। उन्होंने कहा कि गुब्बारे को कुछ पेलोड के साथ हवा में छोड़ा गया था, फिर इसे पचपन हजार फीट से अधिक की ऊंचाई पर एक इन्वेंट्री मिसाइल का उपयोग करके मार गिराया गया था। चीन कभी भी बाज आने वाला नहीं है, वैसी हरकतें ही करता रहता है। उसको समझने के बावजूद भी उसके समझ नहीं आती है। भारतीय वायुसेना ने अपनी यह क्षमता तब साबित की जब वर्तमान प्रमुख air chief marshal A P Singh उप वायुसेनाध्यक्ष के रूप में समग्र संचालन के प्रभारी थे। वर्तमान उप प्रमुख एयर मार्शल एस पी धारकर पूर्वी वायु कमांडर थे। तत्कालीन महानिदेशक air operation air marshal Surat Singh अब पूर्वी वायु कमांडर हैं। दो हज़ार तेईस की शुरुआत में अमेरिकी वायुसेना के एफ बाईस ने दक्षिण कैरोलिना के तट पर एक चीनी जासूसी गुब्बारे को मार गिराया था जो कई दिनों तक उत्तरी अमेरिका में घूमता रहा था। इसी तरह का गुब्बारा भारत के अंडमान और निकोबार द्वीप समूह क्षेत्र में देखा गया था और ऐसा माना जाता है कि गुब्बारों का इस्तेमाल बड़े क्षेत्र में निगरानी करने के लिए किया जाता है। हालांकि इसे देखे जाने के तीन चार दिन बाद तक इसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई। इसके बाद ये दूर चला गया। ये भी माना जाता है कि चीनी जासूसी गुब्बारों में किसी प्रकार की स्टीयरिंग प्रणाली होती है। उनका उपयोग अपने हित वाले क्षेत्रों में स्थिर रहने के लिए किया जा सकता है।
फोर्स भविष्य में ऐसे खतरों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए अपनी मानक संचालन प्रक्रिया भी तैयार कर रहा है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। यह आपके लिए एक सेकंड का काम है, लेकिन हमारी काफ़ी बड़ी मदद होती है। अपने फ्रेंड्स में शेयर जरूर करें। भारतीय सैनिकों के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।